हाई नमस्ते स्वागत है आपका शावित्री की रसोई में जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि इस समय हमारे बच्चे किचन में थोड़ा थोड़ा काम सीख रहे हैं वो कुछ न कुछ बना रहे हैं तो आज हमारे बच्चे किचन में क्या बनाने जा रहे हो सैंडविच बनाने जा रहे हैं जिसके लिए हमने आलू का मसाला तयार कर दिया है कुछ नीक आलू को उबालने के बाद उसको मैस कर लीजिए मैस करके हल्दी मिर्चा और चाट मसाला अगेर 1ちょっと-1 एडा कीला मिर्च पाउडर याप रहर मिर्च खाना चाते हैं तो हर हली मिर्च काटके ईडाल दीजिए मैस लाल मिर्च पाउडर ॉसके बाद एक चंबने के बागट अब भूलते यार कर लीजिए तेल डालिए तेल गरम हो जाए तो जीरा डाल दीजिए और आलू में नमक आप फोलने के बाग उपर से आलू में नमक डाल दीजिए जब जीरा चटकने लगे तो भूला हुआ मसाला हल्दी मिर्च और अमचुर वो स्वरी चैट मसाली का उसको घुटे ब्रूल दीजिए उसके बाद ग्रूश को भूल दीजिए जब अलू हो जाये तो उसमें आप कैप्सिकम थोड़ी सी कैप्सिकम गाजर हो तो गाजर टमाटर प्याज इसको आप कच्छा ही डाल दीजिए बहुत ही अच्छा और टेस्टी मसाला तैयार होता है वह म अगER आप लोग कहेंगे तो हमारे बच्चे और भी कुछ बनाएंगे और नहीं तो यह उन्चиновा चठा वीडियों है आगे का वीडियों हम कंटीनुय करेंगे तो देखिए यह लाइना है हमारे भक्षोंगा उत्साप बढाईए और अपने बच्चों को भी काम करने के लिए प्रेडित करिए, क्योंकि हर काम सीखना बहुत जरूरी है, कब कैसी सिट्वेसन आए, कहा नहीं जा सकता, इसलिए चलिए देखते हैं हमारे बच्चे कैसे सैंड्विच बना रहे हैं, ओके तो लेट्स गो! बच्चों ने ब्रेड ले लिया है, आलू दिखा दो जरा, कुछ नहीं करना है, सिंपल ये ब्रेकफास्ट बहुत ही अच्छा, बहुत ही तेस्टी ब्रेकफास्ट तयार होगा, टिफिन के लिए भी आप बच्चों को इसको दे सकते हो, और अब इसको सिधा हाथ से ही दिव् प्रोसेशन सिका भी कर रही है, वो पहले उस पे वो लगा रही है, क्या बोलते हैं, कैचप, तोमेटो कैचप लगा रही है, दिव्यांसी सिधा कैचप को साइध गार्निसिंग करके देंगी, और अभी सेंड़िश, इप्तरफ इनोंने, पैन को रख बढ़ें, पैन को रख कर दिया है, गरम होने के लिए, हैंड वास किया था ना, कोई भी काम, कुकिंग वाला, आप चाहे खाने जा रहे हो, या बनाने जा रहे हो, सबसे पहले हाथ को, अच्छी तरह से धो लेजिए, ताकि कोई भी, नुक्सान ना हो आपको, ना आपको, ना आपके बच्चों को, तो, बस बहुत ही जल्दी से सेंडूज मन के तयार हो जाती है, अब इसके उपर से, ब्रड को अरेंज करेंगी, अरजस्ट, अभी इस पर बटर या घी आप लगा करके सेख लीजिए, इसको, रोस्ट कर लीजिए, अच्छा सा, टोस्ट के जैसे बना लीजिए, बीच में ये डालो, आज खुद धीमी कर दो, ब्रॉजिए, औ को अर्श खर। आगा कर्शे करेंगेог़ों, इसके में ऑंब AOजब Cof Beim को अर बल्य Scripture में बधमाँ करें लीजिए, आप堆 जोली कि अपड़ पुमा जोली कि जब पुमारा नच्छार पुमारा जब अबगमाअने हाल आप श्छाइब आपका चाइब हागगद जाओ शुमारा नच्छार खज़ कि अवारा धगाईब जाको से नीचे से उठाओ अब इस पैचुले लगाओ नीचे से चलो एंशी का अचुम करें लिशें करुम से उख़पी ऑाओ कर लिए करें कोँ अचुम कर दोगजाओ क्या लिए्ट क्याओाओ नीचे से लिए अब तकदर लगाओ कर से कर दो. बज शेंद्विछ बन्के तैयार होगी, एक एक सेंड्विछ, सेंड्विश तयार होने में लगबग तीन से पांच मिनट का वक्त लगता है बस और दोनों लोगों ने अपनी अपनी सेंड्विश तयार करी लेकिन किसी ने स्मार्ट वर्क नहीं किया सब कुकिंग करते समय सारे सामान जो जो चीज की जरुवत हो पहले उसको अपने साथ रखना चाहिए नहीं तो हाथ पैठ जलाओगे इतने बड़े-बड़े हो गए हो सब लोग चलिए ठीक है लेकर आईए आप तो हम सब मिलके देखते हैं कि कैसे बनाया इन लोगों ने तो दोनों लोग अपके अपनी सैंविस त्यार करके लिए आए हैं जाके दिखाईए पहले देखो कैसी बनी है कैसी सिखी है ध्यान दीजिए क्योंकि मसाला तो सेम सेम है डेकुरेशन किसने कैसी की है अन्सी का तुमारी ब्रेड जो है वाइट है इसको और क्रिस्प करना चाहिए था और थोड़ा सा कड़क करना चाहिए था आप बड़े हो आपको ध्यान देना चाहिए चै celebrating यदीजिए की सिखी है कि पती की है क्रिस्प तो दोनों तरब से हुई है लेकिन दल्ती ने अन्से एक तरफ बठ नहीं लगा exatamente शनज करना जाने सेुए जल्दगाजी में और एक तरफ बठ लगा या जो दोनों खा के बताते हैं मसाला किसमें कितना लगा है सच में बहुत ही जल्दी बहुत ही कम चीजों से बहुत ही टेस्टी नास्ता और हेल्दी नास्ता मन के तयार होगा बहुत अच्छा है यह भी बहुत अच्छा बना है थोड़ी सी क्रिस्पी की कमी है और इसको थोड़ा करारा करना चाहिए था बागी दोनों का अच्छा है लेकिन यह छोटी है और इसने क्रिस्प भी अच्छा किया इसके इसको सवासी तो बनती है सवासी अंसिका भी देंगी इसको तो हमारे बच्चों ने बहुत मेहनद की है और अगर बच्चे काम करे तो उनको इनाम जरूर देना चाहिए मैं यह नहीं कहती हूँ कि बड़े से बड़ा इनाम दो बच्चों को एक चॉगलेट दे दो एक टॉपी दे दो नहीं हो तो गले लगा लो यह भी इनके लिए बहुत बड़ा इनाम होता है तो हमने भी सोचा कि जो छे दिंगी कंपटिशन में आपके इतना नंबर हुआ मेरा फूर नहीं आज कर लेंगे फूर नहीं आज कर लेंगे फूर तो विनर तो दिव्यांसी हुई क्लापिंग और सीखो आप भी कहीं कहीं पर अन्सिका ने भी दिव्यांसी को आगे बढ़ने का काम किया है और बड़ों को चाहिए कि छोटों को पुद्साहित करें वाज़े दिव्यांसी स्मार्ट तो है इसमें कोई दो राय नहीं है तो इतनी स्मार्ट है इस से रहा नहीं जा रहा है सब के सामने जुड गई है खाने तो आप सब के सामने हमें नाम देते हैं तो सबसे पहले दिव्यांसी को आलगी आपके दो बच्चे हैं तो एक को हतो उत्साहित एक को जादा उत्साहित नहीं करना चाहिए तो उनों को बराबर से सम्मान देना चाहिए बाकि तो समाज है ही ह मैंने इनको आगे पीछे करने के लिए तो मैंने दोन अबच्चों के लिए गिफ्ट मागा के रखे हैं तो प्लेट साइड में रखो और ये दियांची के लिए फ्लपिंग करो और ये अंशीका के लिए तो जोडो लोग तहन के आओ और अपने हैंच को दिखाओ की कैसा है चल दे इससे पहन के आगे दिखाओ तो दोनों की टिशर्ट टॉप्स कैसे हैं कमेंट चरके जरूर बताइएगा ये दोनों को इनाम मिले हैं दोनों लोग अपने लिए क्लैबिंग कर लो और जिंदगी में जो काम करो पुरी तयारी के साथ जीस-चीजीत की जरूरत हो उसको पहले से अरन्ज कर लो चाहे पढ़ाई में हो चाहे कोई भी काम कर दे जाओ हमेशा पुरी तयारी के साथ जाओंगे तो आपको पीछी नहीं कर सकता है तो हम इस वीडियो के वादियों से यही बताना चालते हैं कि बच्चों को हर काम के लिए पुछाहिक करिए सब काम उनको सिखाईए और किस काम को कितने तयारी के साथ करना है यह उन्हें जरू सिखाईए तो हमादे बच्चों का काम आप सब लोग को क्या सा लगा? कमेंट करके ज़रू बताईए और फिर मिलते हैं सबस्टै भी कर लीजिएगा दिव्यांती बता रहे हैं हम बूर जाते हैं आगे, सबस्क्राइब भी और बेल आगे में प्रस कर देना कमेंट भी ज़रू कीजिए में कमेंट करना कि हम बूर की स्टैनल सामको कैसे लगा और हम बख़दा सामको कैसे लगा? ओके, तो आगे से हम अपने वीजियो को कंट्यूमी करेंगे सीखेंगे, सिखाएंगे और सब मिलबार के खाएंगे तो मिलते हैं अगले वीजियो में तब तक के लिए थैंक यू बाइ